सनातन धर में सावन के महीने का विशेस महतों माना जाता है। यह महीना भगवान स्यू को समर्पित होता है। सावन के चार सोमवार बीच चुके हैं और पांचवा और अंतिम सोमवार आने वाला है। सावन के अंतिम सोमवार पर ग्रह नशत्रों का अद्बुत सयोग बन रहा जो सावन के अंतिम सोमवार को और भी सूब और फलदाई बना रहा है। साधना से हर मनोकामना पुन होंगी। वैदिक पंचाएं के नुशार उन्निस अगस्त को सुब पांच बचकर शीयालिस मिड़ तक सौभागय योग है। इसके अलावा पूरे दिन पुन्निमा तिती और सावन नच्छत्र है। सावन महिने की उत्पत्ति मानी जाती है। पांचवा और अंतिव शूम्मार जो है, उन्निस अगस्त को मनाया जाएगा। और इसका बहुत बड़ा महत्व है कि स्रावन नच्छत्र उस दिन प्राक्त हो रहा है। तो स्रवण नच्छत्र ही जो है पुर्णिमा के दिन जो नच्छत्र आते हैं वही माह के नाम होते हैं तो स्रवण नच्छत्र श्री शावन के उत्पत्ति मानी यही है स्रवण नच्छत्र के द्वारा तो स्रवण नच्छत्र आने के वज़से जो है सबसे महत्वपूर्ण ह उस दिन सौभाग्य योग है और सबसे बड़ी बात है सिद्धी नामा की योग है जो सिद्धी को मलब हरेक मनों कामनाव को सिद्ध करने वाला है और पुर्णिमा अपने आप में ही प्रसस्त योग माना जाता है इतने योग तो प्राप्त हो रहे हैं ता योग है प्रसूमा इस बार जो है कि STEPHAN hereorie समय संद्रवा में मकणमा को परद्रमन होगा मकर और कुम्भर राशी का योग अपने आप में विश्चा US इसको थो जिनको संी समस्या हो तो आकरी संसंवा स्थ अगर वब विदिवत भगवान सीव को काला तिल चड़ाते हुए चावल के साथ अगर पूजन करते हैं तो उनकी मनो कामना पूर्ण होती है और सभी समस्याओं से उनको नियाद में होता है जैविश्वक्राइब